भगवा ध्वज दिल में होना चाहिए, केवल हाथ में नहीं। उद्धव ठाकरे का शिंदे और बीजेपी पर तंज। शिवसेना के सुप्रीमो उद्धव ठाकरे ने भगवा ध्वज का जिक्र करते हुए बीजेपी और एकनाथ शिंदे पर तंज कसा है। उद्धव ठाकरे ने बीजेपी और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की अगुवाई वाले धड़े पर हमला बोला है। उद्धव ने तंज करते हुए कहा कि भगवा ध्वज किसी व्यक्ति के दिल में होना चाहिए, केवल हाथ में नहीं। बीजेपी और शिंदे खेमा अक्सर ठाकरे पर आरोप लगाता रहा है कि सत्ता बचाने के लिए उन्होंने कांग्रेस और एनसीपी से हाथ मिलाया, साथ ही हिंदुत्व की विचारधारा से समझौता कर लिया। अपने आवास मातोश्री पर पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उद्धव ठाकरे ने कहा, देश में लोकतंत्र और हिंदुत्व के संरक्षण के लिए हमें भगवान की ओर से दिया गया ये एक अवसर है। भगवा ध्वज केवल किसी व्यक्ति के हाथ में नहीं होना चाहिए, बल्कि इसे व्यक्ति के दिल में होना चाहिए। ठाकरे ने पार्टी कार्यकर्ताओं से कहा कि वो दशहरा रैली में अनुशासित तरीके से शरीक हो। पाँच अक्टूबर को शिवाजी पार्क में शिवसेना की रैली आयोजित हो रही है, जिसे उद्धव ठाकरे संबोधित करेंगे। शिवसेना का कौन सा धड़ असली है, ये मामला सुप्रीम कोर्ट और चुनाव आयोग में लंबित है। इस मामले के बारे में पूछे जाने पर ठाकरे ने कहा कि उन्हें विश्वास है अदालत और निर्वाचन आयोग में जारी लड़ाई में उनकी जीत होगी। बताते चलें कि शिवसेना में जून में हुई बगावत के बाद एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में सैंतालीस विधायक शिवसेना से अलग हो गए थे। शिंदे के धड़े ने बीजेपी के समर्थन से 30 जून को सरकार बनाई। पूर्व सीएम व बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस ने डेप्यूटी सीएम की शपथ ली थी। उन्नीस सौ छियासठ में शिवसेना की स्थापना से दशहरा रैली शिवाजी पार्क में आयोजित हो रही थी, लेकिन इस बार एकनाथ शिंदे के अलग गुट बनाने के बाद उद्धव और शिंदे गुट दोनों की तरफ से ये दावा ठोका गया था। इस मामले में उद्धव ठाकरे खेमे को बॉम्बे हाई कोर्ट से राहत मिली थी। अदालत ने कानून व्यवस्था पर असर न पड़ने की शर्त के साथ उद्धव गुट को शिवाजी पार्क में दशहरा रैली की इजाजत दी थी। पाँच अक्टूबर को विजयादशमी के दिन उद्धव ठाकरे इस रैली को संबोधित करेंगे। इसके लिए उद्धव ने शिवसेना कार्यकर्ताओं से जोर शोर से जुटने की अपील की है।